नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से मेरी रेसिपी में। तो चलिएगा, आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं पनीर के डोनट। जी हाँ दोस्तों, खाने में बेहद टेस्टी लगते हैं और बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। हल्का फुल्का सा नाश्ता है दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुँच सके। तो मानसून का मौसम है और इस मौसम में किसी भी तरह के पकौड़े या इस तरह का नाश्ता जैसे कि हमने डोनट बनाया है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाय के साथ इसको सर्व करते हैं तो तो आप यह ज़रूर ट्राई करिएगा रेसिपी को। चलेगा, सबसे पहले हम इनको बनाना शुरू करते हैं। तो देखिएगा, मैंने यहाँ पे लिया है पनीर, ये होममेड पनीर है, मैंने खुद बनाया था। तो अगर आप घर पे पनीर बनाना चाहते हैं तो पहले नींबू की कुछ बूंदें, मैंने एक लीटर दूध लिया था, उसमें डालिएगा और जब अच्छे से फट जाए, मीडियम फ्लेम पर पकाना है, गैस को बंद करके एक साफ कपड़ा लीजिएगा और उसमें उसको छान दीजिएगा। फिर बांध करके आप आधे घंटे के लिए इसको लटका दीजिएगा। उसके बाद आप पनीर को किसी डिब्बे में या किसी कटोरी में इसके ऊपर कोई वजन वाली चीज़ रख करके दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रखिएगा, ये जम करके तैयार हो जाएगा। और जब आपको यूज़ करना हो आप निकाल करके यूज़ कर सकते हैं। बहुत इजी है इसको बनाना। तो चलेगा, यहाँ पे हमने पनीर ले लिया है, इसको कर लेते हैं हम कद्दूकस। आप पनीर एक कप या आधा कप जितना आपके पास अवेलेबल है, जितना आप डालना चाहते हैं उतना ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप ज़्यादा ही इसको लें। सबसे पहले कद्दूकस कर लेते हैं, मैश नहीं करना है क्योंकि उसमें हल्की छोटी मोटी गुठलियाँ रह जाती हैं, तो कद्दूकस कर लिया है इसको। और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हम आलूओं को। तो आलू थोड़े से जितना पनीर है उससे थोड़ा ज़्यादा ही रखिएगा, एक दो आलू। तो यहाँ पे मैंने पांच आलू मीडियम साइज़ के लिए थे और इनको भी कद्दूकस कर लिया है अच्छे से। अब इसके बाद इसमें हम मसालों को ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, बस एक दो। तो नमक लेंगे यहाँ पे हम स्वाद अनुसार और उसके बाद कुटी हुई काली मिर्च इसमें ऐड करनी है, ये भी मैंने घर पे ही तैयार की है। और इनको ऐड करने के बाद हम लेंगे यहाँ पे रेड चिली फ्लेक्स, यानी कि लाल मिर्च जो होती है वो कुटी हुई। तो ये भी आप घर पर ही तैयार कर सकते हैं, मार्केट से लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत आसानी से तैयार हो जाती है। आप मिक्सी में हल्का सा इनको चलाइएगा और जल्दी से मिक्सी बंद कर दीजिएगा, बस इतनी देर में तैयार हो जाएंगी। और ये मैंने लिया है यहाँ पे कॉर्नफ्लोर, आप अरारोट भी ले सकते हैं, तीन से चार चम्मच। अच्छे से ये बाइंडिंग के लिए है ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छे से हो जाए। इसको डालने के बाद बस इतनी ही चीज़ें हमें इसमें डालनी है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को ऐड नहीं करना है। और अब बस, अब इनको आपको इस तरीके से मैश करते हुए मिक्स करना है ताकि सारे मसाले और ये कॉर्नफ्लोर अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ पे देखिएगा मैंने थोड़े से तिल लिए हैं सफ़ेद वाले, और अब हाथों को साफ करके उन पे लगा लेंगे ऑयल, दोनों हाथों पे लगा लेना है। और जितना भी बड़ा आपको डोनट बनाना है उतना आप हाथ पे यह आलूओं का और पनीर वाला जो हमने यहाँ पे मिश्रण बनाया है इसको ले लीजिएगा। इस तरह से ये लोई वाली शेप देनी है और इस पे पहले लगा लीजिएगा तिल।
तिल इस पर चिपक जाएँगे, फिर उंगली की मदद से देखिएगा इस तरीके से आपको इसमें एक होल कर देना है। तो यहाँ पे डोनट बन करके तैयार हो जाएगा। बस बाकी के डोनट भी वैसे ही आपको तैयार कर लेने हैं, बड़ी आसानी के साथ तैयार हो जाते हैं दोस्तों। तो चलिएगा अब हम इनको कर लेते हैं फ्राई। तो यहाँ पे ऑयल भी गर्म हो गया है, आप हाई फ्लेम पर ही इनको फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डोनट को ऑयल में डाल दिया है और इनको हल्का सा सुनहरा हो जाएँगे तो तब हम इनको चेंज कर देंगे। किनारों से यह हल्के सुनहरे नज़र आने चाहिए। तो यहाँ पे देखिएगा हल्के सुनहरे हो गए हैं और अब मैं इनको यहाँ पे पलट रही हूँ। और ये देखिएगा डोनट एक तरफ से सिक करके तैयार हो गए। बहुत प्यारा कलर आया है दोस्तों। देखिएगा जब मैं डोनट को पलट रही थी तभी मेरे हाथ से कैमरा गिर गया और ये मैं निकालने वाला सीन शूट नहीं कर पाई, इसके लिए आपसे सॉरी। तो लीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे डोनट बन करके तैयार हो गए हैं। बहुत इजी रेसिपी, आसानी से बन करके तैयार हो जाते हैं। आप इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, बच्चों को बना करके ज़रूर खिलाइएगा। और दोस्तों आप चाहें तो कोई और शेप भी इसको दे सकते हैं, गोल शेप दे सकते हैं, चौकोर दे सकते हैं, किसी भी शेप में बनाइएगा जो आपको पसंद हो खाने में। तो चलिएगा दोस्तों, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तो तब तक के लिए बाय दोस्तों, और यमी रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा।